नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हरे मटर की बहुत ही ज़्यादा चटपटे नाश्ते की रेसिपी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आज से पहले आपने इस तरीके से हरे मटर के नाश्ते नहीं बनाए होंगे। आपको विश्वास है तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि आज का जो नाश्ता बनेगा बिल्कुल नए तरीके से बनेगा। तो यहाँ पर मैंने एक कप मटर का दाना छिला हुआ ले लिया है। आप अपने अनुसार देख लीजिएगा कि आपको कितना नाश्ता बनाना, उस अनुसार से आप मटर ले सकते हैं। अभी ताज़ा ताज़ा एकदम मटर मिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो आप भी बना के इस नाश्ते को तैयार कीजिए। मटर को क्या करना है, सबसे पहले हमें डालना है गर्म पानी के अंदर। तो इसके लिए एक बर्तन में पानी को डाल लेना और थोड़ा सा पानी को गर्म करना है। फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो फुल वॉच करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। पानी के अंदर डालना है आधा छोटा चम्मच के जितना नमक और इसमें डाल देना हमें मटर के दाने को और एक से दो उबाल आने तक हमें मटर को थोड़ा पकाना है। मटर को बहुत ज़्यादा आपको गलाना नहीं है, बस एक से दो उबाल आता है तो मटर का देखिए कलर कुछ इस तरीके से चेंज हो गया है और मटर हमारा अच्छे से पक गया है। इसे बहुत ज़्यादा गीला नहीं कीजिएगा, नहीं तो आप जो रेसिपी बना रहे हैं वो उतना स्वादिष्ट नहीं बनेगा। तो अभी इसे छन्नी पे निकाल लेती हूँ और छन्नी पे निकालने के बाद मटर को हमें थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मटर जो है हमारा बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब यहाँ पर लेना है छोटा वाला मिक्सर जार, आप कोई भी ले सकते हैं, बड़ा वाला भी ले सकते हैं, ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो। और इसमें डाल देना है हमें मटर के दाने को और इसका एक पेस्ट तैयार करना है। तो बहुत ज़्यादा चटनी के जैसे नहीं कीजिए, हल्का दरदरा ही रहेगा। इस टाइप से आप इसे एक से दो बार चलाएंगे तो इसका बहुत अच्छा सा दरदरा सा पेस्ट मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मटर को कुछ इस तरीके से पीस के तैयार किए हूँ। अब मटर को निकाल के दूसरे बर्तन में रखना है हमें। वीडियो को आधा अधूरा मत देखिए, पूरा वीडियो देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बड़े हो या बच्चे हो, सभी को इस नाश्ते को बहुत अच्छे से खाएंगे। और जब तक मटर का सीज़न, ऐसे तो मटर हर सीज़न में ही अब मिलता है, अब बना बार बार इस नाश्ते को बनाना चाहेंगे। अब इसमें डालने के लिए हमें चाहिए होगा कुछ मसाला, जैसे कि लहसुन, मिर्ची, प्याज, अदरक। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मोटा मोटा कट करके प्याज, मिर्च, अदरक और लहसुन को छील के ले लिया है। यहाँ पर हरा धनिया पत्ती है और एक टमाटर का यूज हमें करना है। अब सारे मसाले को आप चाहें तो बारीक बारीक चाकू से काट सकते हैं और चाहे तो इस मिनी चॉपर में आप चॉप भी कर सकते हैं। आपके पास है तो आप इसमें ही चॉप कर ले, बहुत झटपट से चॉप हो जाता है, एकदम एक साइज़ का ही आपका सारा सब्जी जो है कट के तैयार होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मसाले को इसमें डाल के और थोड़ा सा बारीक चॉप कर लेती हूँ। यहाँ पर हमारा मसाला जो है बहुत अच्छे से चॉप हो चुका है। अब ये सारे मसाले को डाल देना है हमें मटर के पेस्ट के अंदर। और एक कप मटर के लिए एक टमाटर और इतना एक प्याज इस टाइप से मसाला का यूज की हूँ। आप मटर का दाना यदि ज़्यादा ले रहे हैं या आप ज़्यादा नाश्ता बनाना चाहते हैं तो आप सारे चीज़ को थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा करके ले सकते हैं। अब सारे मटर में हमें मसाले को अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें डाल दीजिए स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा सा अजवाइन और आधा चम्मच के जितना इसमें डालना है चिली फ्लेक्स। आप देख लेंगे फ्रेंड्स कि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लीजिएगा, आपको डालना है या नहीं डालना है। इसमें से आप जो भी नहीं खाते हैं वो आप मत डालिए। जैसे कि बहुत कोई प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप बिना प्याज लहसुन का भी बना सकते हैं। थोड़ा गरम मसाला वगैरह डाल दीजिए, चटपटा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा चिली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इसमें हरा मिर्ची भी गया हुआ है। तो ये नाश्ता जो है थोड़ा चटपटा रहेगा तो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसके लिए थोड़ा थोड़ा सा सारे मसाले को इसमें डाला है मैंने। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और इसी में हरा धनिया भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें डालना है एक चम्मच के जितना भुना हुआ चना पाउडर, यानी कि चने का सत्तू। तो चना का सत्तू यदि आपके पास है तो आप एक चम्मच डाल दें। इससे क्या होगा, इसके अंदर सौंधापन आएगा और जो मसाला बहुत ज़्यादा गीला गीला है वो भी थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, क्योंकि हमें मसाला बहुत ज़्यादा गीला गीला सा नहीं चाहिए। इसमें बिल्कुल भी आपको पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि मटर भी उबला हुआ है, उसके अंदर भी पानी है और टमाटर में भी जूस होता है। इसके लिए भुना हुआ चना पाउडर एक चम्मच डाला है मैंने। आपके पास नहीं है तो आप एक चम्मच बेसन को थोड़ा भून के और इसमें डाल सकते हैं और अच्छे से मसाले को मिक्स कर लीजिए। अब जो है हमारा मसाला एकदम चटपटा सा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार होके यहाँ पर रेडी है। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है। अब नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए होगा ब्रेड।
तो ब्रेड के साथ आप बनाइए नाश्ते को, ब्रेड टोस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। हरे मटर के टोस्ट एकदम नया नाश्ता है और इस तरीके से आज से पहले आपने एकदम नहीं बनाया होगा, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। अब एक तरफ से ब्रेड के ऊपर आपको इस तरीके से मसाला को लगा देना है, एक पतला लेयर, बहुत ज़्यादा मोटा लेयर नहीं लगाना है क्योंकि ये थोड़ा सा सीकेगा तो ये क्रिस्पी होगा, बहुत ज़्यादा मोटा लगाएंगे तो ये थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट सा लगता है। और ब्रेड के ऊपर आपको पानी वगैरह कुछ भी नहीं लगाना, यानी ब्रेड को सॉफ्ट नहीं करना है। जैसे ही आप पैकेट से ब्रेड निकालेंगे इसके ऊपर इस वाले मसाले को लगा लीजिए बहुत अच्छे से। तो चलिए फ्रेंड्स, एक पतला लेयर दे के और ब्रेड के ऊपर कुछ इस तरीके से मसाले को स्प्रेड कर दी हूँ। अब चलिए आपको बना के दिखाती हूँ। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो सब्सक्राइब भी कर लें। आगे भी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो लेके आती रहूँगी जो कि हमें आता है इस टाइप का। अब पैन को गर्म करने के बाद इसमें डालना है एक से डेढ़ चम्मच के जितना तेल। इस नाश्ते का ये भी खूबी है कि इसमें बहुत ज़्यादा आपको तेल नहीं डालना, बहुत ज़्यादा फालतू का मसाला नहीं डालना है। जो भी मसाला पड़ा है वो सारे हेल्दी ही हैं, तो आप ज़रूर बनाएं। अब जब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें डाल देना हमें ब्रेड के स्लाइस को। तो एक बार में ये पैन है तो दो से तीन ही ब्रेड इसमें आएगा, तो दो दो करके ही बनाऊंगी इसमें नाश्ते को। अभी भी वीडियो में बाकी है, ऐसा मत सोचिए कि बस इसे अलट पलट करके और सेक के निकाल लेना, नहीं फ्रेंड्स, पूरा वीडियो आप देखिए तब समझ में आएगा। तीन से चार मिनट हो चुका है ब्रेड को सिकते हुए। अब इसे दूसरे तरफ से हमें पलट देना है और ब्रेड देखिए इस तरीके से सिक भी गया है, थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो गया है। अब वही मसाले को हमें ब्रेड के पीछे साइड में भी लगा देना है एक चम्मच करके, और पतला लेयर इस तरीके से फैला देना है। आप चाहें तो एक साइड से ही मसाला लगा कर रख सकते हैं और आपको चाहिए दोनों साइड से इस तरीके से मसाला लगा के खाना है तो आप दोनों तरफ से इसे लगा लीजिएगा। इस तरह तरीके से यदि आप दोनों तरफ से मसाला लगाते हैं तो बीच में जो ब्रेड है वो क्रिस्पी कुरकुरा लगेगा और मसाला जो है थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट लगता है। तो इसके लिए आप चाहें तो दोनों तरफ से लगाएं और चाहे तो एक तरफ से भी लगा सकते हैं। एक तरफ से कोई सॉस, चटनी ये सब भी आप लगा के सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स दोनों तरफ से ही मसाले को लगाना है और उसी तरीके से अलट पलट करते हुए अच्छे से सेक लेना है। आप पापड़ बनाने के शौकीन हैं फ्रेंड तो हमारे चैनल पर आपको सभी तरह के पापड़ की रेसिपी मिलेंगे, जिसमें बचे हुए चावल के पापड़ तक और उड़द दाल, चने दाल, बेसन के पापड़, सारे तरह के पापड़ की रेसिपी मिलेंगे। तो आप मी Saheli papad recipe सर्च कीजिए, बहुत सारे पापड़ की रेसिपी खुल के आएंगे। आपको जो भी अच्छा लगे बना के रख सकते हैं घर में। अब इधर से भी थोड़ा हल्का सा तेल डाल दीजिए, आधा चम्मच के जितना, जिससे कि ये मटर जो है बहुत अच्छा सा कुरकुरा हो जाए और अच्छे से सिक जाए।
अब दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए आप सेक लीजिए। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बस कुछ इस तरीके से गुलाबी गुलाबी सा कलर आ जाए मटर के ऊपर, बस इतना ही आपको सेकना है। और इस नाश्ते को खाने के लिए आप चाहें तो कोई भी चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा सा तेल डालते हुए हमें मटर को कुरकुरा होने तक फ्राई करना है और बिल्कुल कच्चापन ना रहे मसाले में, वो भी ख़त्म करना है। तो यहाँ पर देखिए तैयार है हरे मटर के टोस्ट। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से सारे बचे हुए नाश्ता को हमें बना के रेडी कर लेना है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप एक बार बना के खा के देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना ही अच्छा एकदम खास्ता बनके तैयार हुआ है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ।